अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, आज की वीडियो में हम Exercise 9.5 का part 4 करने जा रहे हैं, जिसमें हम क्वेश्चन नंबर 4 से अपना काम शुरू करेंगे। इससे प्रीवियस वीडियोस में हमने इसके शुरू के क्वेश्चंस किए थे। क्वेश्चन नंबर 4 में हमारे पास इक्वेशंस ऑफ, uh, Hyperbola गिवन होगी और हमने उनके सेंटर, फोसाई, इसेंट्रिसिटी, वर्टिसेस और equation of directrices find out करनी होंगी। तो पार्ट 1 में हमारे पास इक्वेशन है x माइनस फाइव का whole square upon nine minus y plus three का whole square upon sixteen is equals to one. अब इसको सॉल्व करने के लिए स्टूडेंट हमें सबसे पहले अपने टेबल पे जाना है और देखना है कि ये किस फॉर्म का Ellipse है, Hyperbola है, यानी कि इसकी स्टैंडर्ड इक्वेशन ऑफ Hyperbola क्या होगी। तो हमारे पास एक टेबल मौजूद है जिसमें मैंने लास्ट लेक्चर में भी आपको एक्सप्लेन किया था। अब इसमें ये देखिएगा हमारे पास या तो इक्वेशन 3 होगी या इक्वेशन 4 होगी, क्योंकि इस फॉर्म के हमारे पास Hyperbola है। अब या तो वो केस 3 है हमारे पास या वो केस 4 है, इन दोनों केसेस में से कोई एक हो सकता है क्योंकि इसका सेंटर ओरिजिन पे नहीं है। अगर सेंटर ओरिजिन पे होता तो वो इस फॉर्म की इक्वेशंस होती। अब सेंटर इसका ओरिजिन पे नहीं है तो हमारी इक्वेशन शुरू हो रही है x minus five whole square से, तो इसका मतलब है x minus five whole square से, तो हम इसको इससे कंपेयर करवा सकते हैं क्योंकि ये भी शुरू हो रही है x minus h whole square से। अगर हमारी इक्वेशन में वाई स्क्वायर पहले होता, y माइनस के स्क्वायर पहले होता, तो हम इसको केस नंबर 4 से कंपेयर करवाते। अब इसको हम कंपेयर करवाएंगे केस नंबर 3 के साथ। अब इसका सेंटर है एच कॉमा के पे और ये इसका ट्रांसवर्स एक्सिस है पैरेलल टू एक्स एक्सिस, इसका फोसाई ये भी हमें गिवन है, इसके कोऑर्डिनेट्स, वर्टिसेस के कोऑर्डिनेट्स भी गिवन है और इक्वेशन ऑफ डायरेक्ट्रिक्स भी हमें गिवन है। तो इन सारी, अ, सिचुएशंस को हम यूज करते हुए जो भी हमसे रिक्वायरमेंट है क्वेश्चन में उसको पूरी करेंगे। तो सबसे पहले हम मेंशन कर देते हैं कि इसका सेंटर ओरिजिन पे नहीं है, बल्कि इसका सेंटर होगा एच कॉमा के पे, और इसका जो ट्रांसवर्स एक्सिस है, transverse axis is parallel to x axis. तो ये दो चीजें हो गई to x axis. So the equation of Hyperbola will be x minus h का whole square upon a square minus y minus k का whole square upon b square is equals to 1। अब यहाँ पे ये हमारे पास इक्वेशन 1 है और ये हमारे पास इक्वेशन 2 है। Now we have to compare equation 1 and 2 to find out the value of a and b. Compare equation 1 and equation 2। Compare कीजिए तो यहाँ से x माइनस एच है, ये है x माइनस 5, तो यहाँ से हमें h की वैल्यू मिल गई जो कि है 5, हमें a स्क्वायर की वैल्यू मिल गई जो कि है 9। अब दूसरी टर्म में आ जाइए, बीच में माइनस का साइन है, y माइनस के और ये है y plus 3, minus k is equals to plus 3 and k is equals to minus 3, और b स्क्वायर की वैल्यू आ गई हमारे पास 16। अगर यहाँ से हम सिर्फ a की निकालें तो a की आ जाएगी 3 और b की आ जाएगी हमारे पास 4। तो ये सारी वैल्यू जो हमने निकाली हैं इसको हम यूज़ करने वाले हैं। एच भी आ गया, के भी आ गया यहाँ से, ए की वैल्यू और ये है हमारे पास बी की वैल्यू। अब इन सेंटर का हमें पता है, सेंटर था एच कॉमा के पे, centre is at h comma k। अब एच भी हमने निकाल लिया है और के भी हमने निकाल लिया है, तो सेंटर हमारे पास आ जाएगा, एच है हमारे पास 5 और के है हमारे पास माइनस थ्री। तो उन्होंने हमसे सेंटर निकालने के लिए कहा था क्वेश्चन में, तो हमने सेंटर फाइंड आउट कर लिया है। Second step is to find out the foci, और फोसाई के लिए हमें सी ज़रूर मालूम करना पड़ेगा, तो सी पहले मालूम कर लेते हैं। C square is equals to a square plus b square, then c square, a square है 9 और बी स्क्वायर है 16, then c is equals to 25, और अगर square root on both side करें तो सी की वैल्यू आ जाएगी 5। अब हम फोसाई निकालते हैं, यानी कि इसके फोकस फाइंड आउट करते हैं, और ये किस तरह से फाइंड आउट होंगे केस वन, केस थ्री में, h plus minus c comma k, दो फोकस होते हैं इसके। एच है हमारे पास 5 और सी अभी हमने निकाला ये भी है 5 और के है माइनस थ्री। अब इसको अगर सेपरेट करके लिखें हम तो सेपरेट करके भी, अ, हम इसको लिख सकते हैं, सिंपल लिखना चाहें तो इस तरह से भी छोड़ सकते हैं, लेकिन अगर सेपरेट लिखें, एक दफ़ा प्लस कर लें एक दफ़ा माइनस कर लें, तो अगर हम इसको प्लस करें तो हमारे पास रिजल्ट आएगा five plus five is ten comma minus three, और दूसरा होगा अगर मैं इसको माइनस करूँ five minus five is zero comma minus three. तो ये दोनों इसके फोकस हैं जिसको हम फोसाई कह रहे हैं। These are the focus of the given hyperbola, जो कि केस नंबर 3 का Hyperbola है। Next step is to find out the eccentricity, और इसेंट्रिसिटी फाइंड आउट करने के लिए हम जो यूज करेंगे, we know that c is equals to A E, और, अ, मुझे ई निकालना है, ई स्टैंड फॉर इसेंट्रिसिटी, तो सी अपॉन ए करना पड़ेगा। सी मैंने अभी फाइंड आउट किया 5 और ए है 3, तो इसेंट्रिसिटी हमारे पास आ गई है फाइव अपॉन थ्री।
ये एसेंट्रिसिटी है इसकी। अब पार्ट इसका जो नेक्स्ट है वर्टिसेस, वर्टिसेस कैसे फाइंड आउट होंगे इसके, h plus minus a comma k करके। तो वर्टिसेस फाइंड आउट करने के लिए h की वैल्यू पुट करेंगे जो कि है फाइव, और a भी हमने निकाला है जो कि है थ्री, और k है माइनस थ्री। तो यहीं पे भी छोड़ दें या फिर इसको अगर हम एक दफ़ा प्लस कर दें एक दफ़ा माइनस कर दीजिए, तो five plus three is eight comma minus three, और दूसरा वर्टेक्स आ जाएगा जब हम फाइव माइनस थ्री करेंगे यानी कि टू माइनस थ्री। तो ये इसके हमने दोनों वर्टिसेस फाइंड आउट कर लिए हैं। नेक्स्ट हमने इक्वेशन ऑफ डायरेक्ट्रिक्स निकालनी है। केस थ्री में इक्वेशन ऑफ डायरेक्ट्रिसेस कैसे निकालते हैं, x minus h is equals to plus minus a upon e। x minus h की वैल्यू है फाइव, a की वैल्यू है हमारे पास थ्री, और e यानी कि एसेंट्रिसिटी अभी हमने निकाला जो कि है फाइव अपॉन थ्री। तो ये हो जाएगा x minus five is equals to plus minus three। अब डिवाइड में फाइव अपॉन थ्री लिखा हुआ है तो डिवाइड को जब मल्टीप्लाई में शिफ्ट करेंगे तो ये हो जाएगा थ्री अपॉन फाइव। तो ये हो जाएगा x minus five is equals to plus minus three three ज़ा नाइन अपॉन फाइव, और x minus x is equals to plus minus nine upon five, minus five उधर जाएगा तो प्लस फाइव हो जाएगा। अब क्या करेंगे, x is equals to plus minus nine upon five लिखा हुआ है और साथ में माइनस फाइव है ना ये, प्लस फाइव, प्लस फाइव। तो एक दफ़ा इसको प्लस में लिख देते हैं फ्रैक्शन को, nine upon five plus five, इसको सॉल्व करेंगे, और दूसरी दफ़ा x is equals to minus nine upon five plus five लिख देंगे। तो इसको सॉल्व कीजिए, एलसीएम लीजिए, फाइव फाइव ज़ा twenty five, twenty five plus nine is thirty four upon five, और दूसरी इक्वेशन इसकी आ जाएगी equation of directrix, five five ज़ा ट्वेंटी फाइव हो जाएगा, minus nine plus twenty five is sixteen upon five. तो ये हमने दोनों equation of directrices find out कर ली हैं। These are the equation of directrix.
तो इस तरह से हमने जो जो क्वेश्चन में पूछा था सेंटर भी फाइंड आउट कर लिया, इसका फोसाई भी निकाल लिए, इसेंट्रिसिटी भी निकाल ली, वर्टिसेस भी निकाल लिए और फिर इसकी हमने इक्वेशन ऑफ डायरेक्ट्रिसेस भी फाइंड आउट कर ली हैं। अब इसका नेक्स्ट पार्ट करते हैं और नेक्स्ट पार्ट में जो इक्वेशन हमें गिवन है ये है पार्ट नंबर टू और इसकी इक्वेशन है y minus four का square upon thirty six minus x plus five का whole square upon sixty four is equals to one. अब इसको जब हम कंपेयर करने लगेंगे तो कंपेयर करके हमें पता चला कि ये हमारे पास केस नंबर फोर है, क्योंकि केस नंबर फोर में ये देखिए ये केस नंबर फोर है, इसमें y minus के पहले लिखा हुआ है। तो अब इसका सेंटर निकालेंगे, h के ही लगेगा, ट्रांसवर्स एक्सिस का पैरेलल टू वाई एक्सिस है। फोसाइज के निकालने के लिए हम h comma k plus minus c use करेंगे, वर्टिसेस इसका निकलेगा h comma k plus minus a करके और इक्वेशन ऑफ डायरेक्ट्रिक्स इस तरह से निकलेगी। सब चीज़ें हमें याद होनी चाहिए। और अब क्या करेंगे, सबसे पहले इसकी इक्वेशन को कंपेयर करवाएंगे स्टैंडर्ड इक्वेशन के साथ। इसका सेंटर है h comma के पे और transverse axis is parallel to y axis. Transverse axis is parallel to y axis. So the equation of hyperbola will be y minus k का whole square upon a square plus x minus h का whole square upon b square is equals to 1. This is your equation number 1 and this is your equation number 2. Now we have to compare equation 1 and 2 to find out the value of h, k, a square and b square. Compare equation 1 and 2. तो ऊपर है y minus four और नीचे है y minus k, तो k की वैल्यू आ जाएगी 4 और x minus h, x plus 5, minus h is equals to plus 5 and h is equals to minus 5. A square is equals to 36 and b square is equals to 64. Taking root on both sides, then a is equals to 6 and b is equals to 64 का रूट ले लीजिए तो ये आ जाएगा 8। तो h comma k यानी कि जो सेंटर है ये हम यहाँ से निकाल लेंगे और ये a की वैल्यू और ये b की वैल्यू। सबसे पहले इसके सेंटर की बात करते हैं। सेंटर इसका है h comma k पे, h comma k पे, तो h है हमारे पास माइनस फाइव और k है हमारे पास फोर। तो इस तरह से हमने सेंटर निकाल लिया माइनस फाइव कॉमा फोर पे। तो जो गिवन Hyperbola है इसका सेंटर है माइनस फाइव कॉमा फोर।
अब नेक्स्ट फोसाई निकालने के लिए हमें सी की वैल्यू चाहिए, तो सी स्क्वायर के लिए we know that c square is equals to a square plus b square. तो सी स्क्वायर, ए स्क्वायर की वैल्यू है 36 और बी स्क्वायर की वैल्यू है 64। दोनों को प्लस करें तो आ जाएगा 100। Taking square root on both side तो सी की वैल्यू आ गई 10। अब ये जो सी की वैल्यू है इसको हम पहले इसका वो, अ, इसेंट्रिसिटी निकाल लीजिए। Uh, for eccentricity we know that c is equals to AE and E is equals to C upon A and E is equals to C is 10 and A is 6. Cancel out करें तो 5 अपॉन 3. तो इसेंट्रिसिटी हमारे पास आ गई है 5 अपॉन 3, जो कि ग्रेटर देन 1 होनी चाहिए in the case of Hyperbola. अब यहाँ पे हम फाइंड आउट करते हैं इसके फोसाई। फोसाई फाइंड आउट करने का तरीका है h comma k plus minus c। तो h क्या है हमारे पास माइनस फाइव, k है 4 और c अभी हमने निकाला जो कि है 10। अब एक दफ़ा इसको प्लस कर दीजिए, एक दफ़ा इसको माइनस कर दीजिए, तो minus five comma four plus ten ये हो जाएगा 14 एंड दूसरा हो जाएगा minus five comma four minus ten is minus six. These are the foci of given Hyperbola. अब नेक्स्ट हमने निकालने हैं इसके vertices, h comma k plus minus a करके। एच है हमारे पास माइनस फाइव, के है हमारे पास 4 और ए है हमारे पास 6। अब इसको भी एक दफ़ा प्लस कर दें और एक दफ़ा माइनस कर दीजिए तो वर्टिसेस इक्वल हो जाएंगे minus five, six plus four is ten and minus five, four minus six is minus two. These are the vertices of the given Hyperbola. अब नेक्स्ट इक्वेशन ऑफ डायरेक्ट्रिक्सेस हमें निकालनी है। तो केस 4 में कैसे निकलती हैं इक्वेशन ऑफ डायरेक्ट्रिसेस, मैंने भी आपको चार्ट में दिखाई थी। Y minus k is equals to plus minus a upon e. K है हमारे पास 4, प्लस माइनस ए है हमारे पास 6 और ई है हमारे पास फाइव अपॉन थ्री।
तो ये हो जाएगा y minus four is equals to plus minus six. अब ये divided by five upon three है, इसको मल्टीप्लाई में शिफ्ट करेंगे तो थ्री अपॉन फाइव हो जाएगा। तो y minus four is equals to plus minus six three ज़ा एटीन अपॉन फाइव। अब y minus four is minus four को उधर ले जाते हैं, प्लस फोर हो जाएगा। Y is equals to plus minus eighteen upon five plus four. अब इसको एक दफ़ा प्लस में लिखें, एक दफ़ा माइनस में लिखें, तो equation of directrix y is equals to plus में लिखें eighteen upon four, eighteen upon five minus four, तो ये आ जाएगा y is equals to five four ज़ा ट्वेंटी, एटीन, ये प्लस में ना, फाइव फोर ज़ा twenty, twenty plus eighteen is thirty eight upon five. तो एक इक्वेशन तो ये आ गई। अब दूसरी दफ़ा इसको माइनस में लिखें, minus eighteen upon five plus four, तो दूसरी इक्वेशन इसकी हो जाएगी y is equals to five four ज़ा twenty, twenty minus eighteen is two upon five. तो ये दोनों हमारे पास इक्वेशन ऑफ डायरेक्ट्रिसेस निकल आई हैं, राइट। तो हमने इसकी इसेंट्रिसिटी भी निकाल ली, फोसाई भी निकाल ली है, वर्टिसेस भी निकाल लिए, और लास्ट में आके हमने इसकी इक्वेशन ऑफ डायरेक्ट्रिसेस भी फाइंड आउट कर ली हैं। अब इसका नेक्स्ट पार्ट करते हैं, पार्ट नंबर थ्री, और इसकी इक्वेशन हमारे पास है nine x square minus four y square plus thirty six x plus eight y minus four is equals to zero. अब पहले तो इसको सिंप्लीफाई करना है, और सिंप्लीफाई इस तरह से करना है कि इसको इक्वेशन ऑफ Hyperbola में हम कन्वर्ट कर लें। तो इक्वेशन ऑफ Hyperbola में लाने के लिए सबसे पहले हमें इसको रीअरेंज करना पड़ेगा, और रीअरेंज किस तरह से करेंगे कि एक्स नाइन एक्स स्क्वायर, अब ये थर्टी सिक्स है, इसको मैं पहले लिख दूँ एक्स के साथ, फिर ये है minus four y square plus eight y is equals to minus four को राइट साइड पे ले आए तो प्लस का फोर हो जाएगा। अब इसको होल स्क्वायर के फॉर्मूले में हमने बंद करना है, राइट। तो अगर मैं इसमें नाइन कॉमन ले लूँ तो ये रह जाएगा x square plus four x, nine four ज़ा थर्टी सिक्स होता है। माइनस फोर अगर मैं कॉमन ले लूँ तो वाई स्क्वायर, ये एट वाई है, y square minus two y रह जाएगा यहाँ पे।
राइट। अब यहाँ पे x square plus four x है। अब ये चीज़ आपको पता होनी चाहिए, मुझे इसको होल स्क्वायर के फॉर्मूले में बंद करना है, तो यहाँ पे प्लस किस चीज़ की कमी है, मतलब x square plus four x तो ये है, लेकिन इसके साथ साथ मुझे यहाँ पे अगर मैं इस तरह से आपको समझाऊं कि ये है a square plus two a b plus b square. अब ए की जगह पे तो एक्स आएगा तो मैंने एक्स यहाँ पे लिख दिया, बी की जगह पे क्या आना चाहिए, तो ये फोर है और यहाँ पे टू है, तो यहाँ पे टू आएगा तो टू टू ज़ा फोर हो जाता है, तो बी की वैल्यू टू होनी चाहिए। अब टू का स्क्वायर क्या होता है हमारे पास, फोर होता है, तो यहाँ पे मुझे फोर ऐड करवाना पड़ेगा, और जाहिर बात है जब ऐड करवाते हैं तो सब्ट्रैक्ट भी करवाना पड़ेगा, तो यहाँ से प्लस फोर के साथ साथ हमें माइनस फोर भी करना पड़ेगा, और सेम इसी तरह से y square minus two y, अब ये टू यहाँ पे कंप्लीट हो रहा है तो बी की वैल्यू वन भी होगी तो ये होल स्क्वायर कंप्लीट हो जाएगा, तो प्लस करेंगे तो माइनस भी करवाना पड़ेगा क्योंकि हमने खुद से इसको ऐड किया है। अब यहाँ से मुझे ये माइनस फोर नहीं चाहिए, यानी कि ये नाइन है और अंदर मेरे पास क्या रह जाएगा, ए प्लस टू का whole square, a plus b का होल स्क्वायर। अगर मुझे पुट करना है तो मुझे माइनस फोर को यहाँ से ख़त्म करना है, तो नाइन फोर ज़ा थर्टी सिक्स होता है, तो इसको मैं दूसरी साइड पे ले जाऊंगी, सिर्फ यही रहने दो, और नाइन फोर जो थर्टी सिक्स माइनस थर्टी सिक्स है इसको मैं बाहर निकाल देती हूँ, और इसी तरह से यहाँ पे भी करते हैं, y square minus two y plus one और फोर वन ज़ा फोर, तो इसको हम बाहर निकाल देते हैं, तो ये हमारे पास हो जाएगा प्लस का फोर, क्योंकि माइनस माइनस प्लस का four is equals to four. अब ये होल स्क्वायर में बंद हो जाएगा, यानी कि एक्स प्लस टू का whole square minus thirty six को उधर लें तो प्लस थर्टी सिक्स हो जाएगा, और ये भी बंद हो जाएगा होल स्क्वायर के फॉर्मूले में, तो फोर प्लस थर्टी सिक्स और ये फोर भी जब उधर जाएगा तो माइनस फोर। अब इसको सिंप्लीफाई कीजिए, ये है नाइन एक्स प्लस टू का whole square minus four y plus one का square plus four minus four ख़त्म हुआ तो ये रह जाएगा थर्टी सिक्स। अब पूरी इक्वेशन को जब मैं थर्टी सिक्स से डिवाइड करूंगी, इसको भी थर्टी सिक्स से डिवाइड करवा दें, इसको भी थर्टी सिक्स से डिवाइड करवा दें और इसको भी थर्टी सिक्स से डिवाइड करवा दें, तो नाइन वन ज़ा नाइन, नाइन फोर ज़ा थर्टी सिक्स, फोर वन ज़ा फोर, फोर नाइन ज़ा थर्टी सिक्स, थर्टी सिक्स वन ज़ा थर्टी सिक्स, थर्टी सिक्स वन ज़ा थर्टी सिक्स। तो इक्वेशन हो जाएगी एक्स प्लस टू का whole square upon four minus ये y माइनस वन के फॉर्मूले में बंद होगा, क्योंकि देखें बीच में माइनस टू वाई है ना, तो ये माइनस के फॉर्मूले में बंद होगा।
तो यहाँ से रह जाएगा y minus one का whole square upon nine is equals to one. अब ये हमने केस थ्री अभी किया था, ये केस थ्री ही है क्योंकि इसमें x square x plus two का होल स्क्वायर पहले लिखा हुआ है। तो इसका सेंटर होगा एच कॉमा के पे और transverse axis is parallel to x axis. तो ये केस हमारा बन जाएगा केस नंबर थ्री। और केस थ्री की जो इक्वेशन होती है ये होती है हमारे पास x minus h का whole square upon a square plus y minus k का whole square upon b square is equals to one, right? Now we have to compare this equation to by this equation one. Compare करने से h की वैल्यू में मिल गई माइनस टू, ए स्क्वायर की वैल्यू मिल गई हमें फोर, हमें k की वैल्यू मिल गई जो कि है वन, हमें b square की वैल्यू मिल गई जो कि है नाइन। अब इसको सिंप्लीफाई करें तो a की वैल्यू आ जाएगी टू और b की वैल्यू आ जाएगी थ्री। तो h के यानी कि सेंटर भी हम निकाल सकते हैं इजीली, और फर्दर जो इसके वर्टिसेस फाइंड आउट करने हैं, कोऑर्डिनेट्स फाइंड आउट करने हैं फोसाई के, वो सब हम फाइंड आउट कर लेंगे। तो सबसे पहले जो सेंटर एच कॉमा के पे है, तो अब ये सेंटर हो जाएगा हमारा माइनस टू कॉमा वन पे, क्योंकि एच की वैल्यू है माइनस टू और के की वैल्यू है वन। तो इस तरह से हमने ये सेंटर तो फाइंड आउट कर ही लिया। अब फर्दर फाइंड आउट करने के लिए हमें सी की वैल्यू चाहिए। So we know that c square is equals to a square plus b square. A square है मेरे पास फोर और बी स्क्वायर है मेरे पास, बी स्क्वायर है नाइन, तो ये हो जाएगा सी स्क्वायर इज थर्टीन और सी की वैल्यू आ जाएगी अंडर रूट थर्टीन। तो इसको हम यूज करेंगे आगे। इसेंट्रिसिटी भी निकालनी है इसकी, तो पहले इसेंट्रिसिटी निकाल लेते हैं। We know that E is equals to या C is equals to A E and E is equals to C upon A. तो ई आ जाएगा अंडर रूट थर्टीन और ए है टू। तो इस तरह से हमने ये इसकी इसेंट्रिसिटी भी फाइंड आउट कर ली है। अब नेक्स्ट हमने निकालने हैं इसके फोसाई। केस थ्री में फोसाई कैसे निकलते हैं? H plus minus c comma k.
H क्या है हमारे पास यहाँ पे? माइनस टू, सी क्या है यहाँ पे? अंडर रूट थर्टीन, और के क्या है? वन, राइट। तो इसको इसी तरह से लिख लें या फिर इसको अगर अलग अलग करके दिखाना है तो foci is equals to minus two plus root thirteen comma one, ये पूरा एक्स की वैल्यू है, और दूसरा आ जाएगा हमारे पास minus two comma minus two minus root thirteen comma one. तो ये हमारे पास फोसाई के कोऑर्डिनेट्स आ जाएंगे। अब नेक्स्ट हमने क्या निकालना है, इसके वर्टिसेस निकालने हैं। वर्टिसेस निकालने के लिए हम यूज करेंगे h plus minus a comma k। H क्या है यहाँ पे, h is minus two, a is two and k is one. तो वर्टिसेस इसके आ जाएंगे minus two plus two zero comma one, और दूसरा आएगा minus two minus two minus four comma one. तो इस तरह से ये इसके डायरेक्ट वर्टिसेस भी निकालनी है। अब नेक्स्ट हमने इसके डायरेक्ट्रिक्स की इक्वेशन निकालनी है, तो यहाँ पे हम इसकी डायरेक्ट्रिसेस की इक्वेशन निकालते हैं। डायरेक्ट्रिक्स केस थ्री में कैसे निकलता है, सिंपल तरीका है इसका केस थ्री में कि इक्वेशन ऑफ डायरेक्ट्रिसेस निकालने के लिए हमें जो इक्वेशन यूज करनी पड़ेगी ये है x minus h is equals to plus minus a upon e। तो x माइनस एच की वैल्यू क्या है, माइनस टू, यानी कि ये प्लस हो जाएगा, a है टू और e है under root thirteen upon two, तो ये हो जाएगा x plus two is equals to plus minus two two ज़ा फोर अपॉन रूट थर्टीन। तो फाइनल इक्वेशन इसकी आ जाएगी x is equals to plus minus four upon root thirteen, और प्लस टू इधर है तो इधर आके माइनस टू हो जाएगा। तो बस इसको यहीं पे छोड़ना चाहें तो यहीं पे छोड़ दें, या आगे दोनों इक्वेशन अगर आप दिखाना चाह रहे हैं तो इसको एक दफ़ा प्लस में दिखा दें, एक दफ़ा माइनस में दिखा दें, तो ये इक्वेशन ऑफ डायरेक्ट्रिसेस हमारे पास आ जाएंगी, राइट। तो इसका नेक्स्ट पार्ट करते हैं, part 4 हमारे पास है और ये है twenty five x square minus one fifty x minus nine y square plus seventy two y plus three zero six is equals to zero. अब इसको भी पहले सिंप्लीफाई करना पड़ेगा और उसी तरह से जिस तरह हमने इसके प्रीवियस वाले पार्ट में, पार्ट थ्री में हमने किया, अब यहाँ पे हम किस तरह से इसको सिंप्लीफाई करेंगे। ये है मेरे पास twenty five x square minus one fifty x, twenty five common ले लें अगर, तो ये रह जाएगा x square minus six x, minus nine common ले लें तो ये रह जाएगा y square minus eight y, और थ्री जीरो सिक्स जब उधर जाएगा तो माइनस का थ्री जीरो सिक्स। अब उसी तरह से इसका ये कंप्लीट करना है, होल स्क्वायर रूट कंप्लीट करना है, तो ये फॉर्मूला होता है a square minus two a b plus b square. अब मैं एक करके दिखा देती हूँ आपको। यहाँ पे ए तो एक्स है तो ए तो एक्स आ जाएगा। अब मुझे यहाँ पे सिक्स चाहिए और टू ऑलरेडी मौजूद है, तो यहाँ पे हमें क्या चीज़ चाहिए होगी ताकि ये सिक्स बन जाए? तो ये हमारे पास थ्री हमें रिक्वायर्ड होगा ताकि थ्री टू ये सिक्स आ जाए हमारे पास, तो ये हो जाएगा थ्री का स्क्वायर, राइट। और जो फिर हम थ्री का स्क्वायर यहाँ पे ऐड करवाएंगे तो माइनस भी करवाना पड़ेगा, राइट। तो इसको डायरेक्ट हम करते हैं, I hope कि आपको समझ में आ गया होगा। X square minus six x, three का स्क्वायर क्या होता है नाइन, तो मुझे प्लस नाइन भी करवाना है और फिर यहाँ पे मुझे माइनस नाइन भी करवाना है। और उसी तरह यहाँ पे भी y square minus eight y, अब मुझे यहाँ पे क्या प्लस करवाना है ताकि ये आ, मतलब टू ए बी कंप्लीट हो जाए, तो फोर यानी कि मुझे सिक्सटीन यहाँ पे ऐड करवाना है, फोर का स्क्वायर सिक्सटीन, तो मुझे सब्ट्रैक्ट भी करवाना पड़ेगा। तो अब ये हो जाएगा मेरे पास ट्वेंटी फाइव। अब मुझे माइनस नाइन अगर मैं यहाँ से बाहर निकाल दूँ तो अंदर रह जाएगा x square minus six x plus nine की तो मुझे नीड है, माइनस ट्वेंटी फाइव नाइन ज़ा ये है टू टू फाइव। अब इसी तरह से यहाँ पे भी y square minus eight y plus sixteen तो मुझे चाहिए, लेकिन ये सिक्सटीन को मुझे ब्रैकेट से बाहर निकालना है, तो सिक्सटीन नाइन ज़ा minus minus plus one forty four is equals to minus three zero six. अब इसको होल स्क्वायर के फॉर्मूले में बंद कीजिए, माइनस नाइन इसको भी हम होल स्क्वायर के फॉर्मूले में बंद करते हैं और बाकी सारी टर्म्स हम दूसरी साइड पे ले जाते हैं। माइनस टू टू फाइव है तो प्लस टू टू फाइव हो जाएगा, प्लस वन वन फोर है तो ये माइनस वन वन फोर हो जाएगा।
अब ये हमारे पास twenty five x minus three whole square minus nine y minus four का होल स्क्वायर और यहाँ पे माइनस टू टू फाइव रह जाएगा। अब ये माइनस टू टू फाइव हम पूरी इक्वेशन को अगर माइनस टू टू फाइव से डिवाइड करवाएं, इसको भी हम माइनस टू टू फाइव, इसको भी हम माइनस टू टू फाइव और इसको भी माइनस टू टू फाइव, ताकि यहाँ पे हमारे पास वन आ जाए। तो ये क्या हो जाएगा हमारे पास, माइनस में रहेगा x minus three whole square और डिवाइड ये होगा किसके साथ, ट्वेंटी फाइव के साथ, मतलब ट्वेंटी फाइव वन ज़ा ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव ट्वेंटी फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव नाइन ज़ा टू टू फाइव, तो ये आ जाएगा नाइन। ट्वेंटी फाइव वन ज़ा ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव नाइन ज़ा, तो ये लिखेंगे हम एक्स माइनस थ्री का whole square upon nine, minus minus ये प्लस हो जाएगा, ये नाइन वन ज़ा नाइन, नाइन ट्वेंटी फाइव ज़ा टू टू फाइव, तो ये आ जाएगा वाई माइनस फोर का whole square upon twenty five is equals to, ये कंप्लीट कैंसिल आउट हो जाएगा तो वन आ जाएगा। अब ये माइनस की टर्म को उधर ले जाते हैं, प्लस की टर्म को इधर ले आते हैं, रीअरेंज कर देते हैं, तो ये हो जाएगा y minus फोर का whole square upon twenty five minus x minus three का whole square upon nine is equals to one. अब ये हमारे पास केस फोर बनता है, क्योंकि केस फोर बेसिकली क्या होता है, इसका सेंटर होता है एच कॉमा एच कॉमा के पे और इसका transverse axis parallel to y axis होता है। तो इसकी इक्वेशन क्या होगी, केस नंबर फोर की equation, we know that y minus k का whole square upon a square minus x minus h का whole square upon b square is equals to one. अब इसको कंपेयर करें, आफ्टर कंपैरिजन के की वैल्यू आ जाएगी फोर, एच की आ जाएगी थ्री, ए स्क्वायर की आ जाएगी ट्वेंटी फाइव और बी की आ जाएगी नाइन। और ए को फर्दर सॉल्व करें तो ए की आ जाएगी हमारे पास फाइव और बी की आ जाएगी थ्री। अब ये सारी वैल्यूज हमारे पास आ गई हैं, तो सबसे पहले हम सेंटर निकालते हैं जो कि है एच कॉमा के पे। एच की वैल्यू भी है, के की वैल्यू भी है, तो सेंटर हमारे पास हो जाएगा जो कि एच कॉमा के था। अब सेंटर हमारे पास हो जाएगा, एच की वैल्यू पुट करेंगे थ्री कॉमा फोर, तो सेंटर तो आ गया हमारे पास थ्री कॉमा फोर पे।
अब नेक्स्ट इसेंट्रिसिटी निकाल लेते हैं। We know that C is equals to A E, और ई अगर हम निकालें तो सी अपॉन ए करना पड़ेगा। सी क्या है हमारे पास, सी तो भी हमने निकाला नहीं है, तो पहले सी निकाल लेते हैं। सी कैसे निकलेगा, we know that C square is equals to A square plus B square. A square क्या है हमारे पास, 25 और बी स्क्वायर है 9, तो सी स्क्वायर आ जाएगा 25 प्लस 9 इज 34। तो सी अंडर रूट करें तो अंडर रूट 34, तो ये सी की वैल्यू आ गई है अंडर रूट 34। तो यहाँ से सी पुट करते हैं अंडर रूट 34 अपॉन ए, ए क्या है 5, तो इसेंट्रिसिटी आ गई है अंडर रूट 34 अपॉन 5, राइट। तो अब यहाँ पे फर्दर हम इस पर वर्किंग कर लेते हैं। अब हमने निकालने हैं इसके फोसाई, यानी कि फोकस के दोनों पॉइंट्स। तो फोसाई निकालने के लिए हम यूज करेंगे एच, केस 4 में किस तरह से फोकस निकालते हैं, H comma K plus minus C. H की वैल्यू है 3, के है 4 और सी है अंडर रूट 34। तो ये फोसाई निकालने का तरीका है। अब चाहें तो इसको अलग-अलग करके भी दिखा दें, एक दफ़ा 4 प्लस अंडर रूट 34 और दूसरी दफ़ा 4 माइनस अंडर रूट 34। अब वर्टिसेस, वर्टिसेस निकालने के लिए हम यूज़ करेंगे H comma K plus minus A. H क्या है 3, के क्या है 4 और ए क्या है यहाँ पे 5। तो एक दफ़ा इसको प्लस कर दीजिए और एक दफ़ा इसको माइनस कर दीजिए। तो पहले प्लस कर लेते हैं, तो 5 plus 4 is 9 and the second one will be 3 comma 4 minus 5, तो ये आ जाएगा माइनस 1। तो ये वर्टिसेस भी हमने फाइंड आउट कर लिए हैं। अब रह गई इक्वेशन ऑफ डायरेक्ट्रिसेस। तो डायरेक्ट्रिसेस निकालने के लिए केस 4 में जो इक्वेशन यूज होती है वो है y minus k is equals to plus minus a upon e। अब k की वैल्यू भी हमारे पास है, k की वैल्यू है 4, a की वैल्यू भी हमने निकाली हुई है, a की है 5 और इसेंट्रिसिटी इसकी है अंडर रूट 34 अपॉन 5। तो y minus 4 is equals to plus minus five five ज़ा twenty five upon root thirty four. Minus four उधर जाएगा तो प्लस का 4 हो जाएगा, plus minus twenty five upon root thirty four. एक दफ़ा इसको प्लस कर लें, एक दफ़ा माइनस कर लें, तो हमारे पास दोनों इक्वेशन ऑफ डायरेक्ट्रिसेस आ जाएंगी, राइट। तो क्वेश्चन नंबर, अ, 4 हमने यहाँ पे कंप्लीट कर लिया, इसका part 4 भी हमने यहाँ पे कंप्लीट कर लिया है। तो इसका नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।